नमस्कार, मैं Manoj Kumar Nigam the Dawn Express के लिए एक बार फिर आप सभी लोगों के सामने प्रस्तुत हुआ हूँ। कुछ नए विचारों के साथ, कुछ नए मुद्दों के साथ और कुछ ज़रूरी विषय हैं जिनके लिए हमें चर्चा करना बहुत आवश्यक है। आज के इस समय में जब प्रतिस्पर्धा का दौर चरम सीमा पर है और ये इन विषयों की चर्चा आज हम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि आज हम 2020 के अंतिम चरण यानी अंतिम दिन पे हैं और नव वर्ष, नूतन वर्ष हमारी प्रतीक्षा कर रहा है। उसके आगमन के लिए हम हाथ पसार के खड़े हैं, इच्छाओं के साथ, आकांक्षाओं के साथ, अपेक्षाओं के साथ। तो इसलिए इस समय पर इन विषयों पर चर्चा करना बहुत आवश्यक है। और वो विषय किसी व्यक्ति विशेष तक सीमित नहीं है, वो विषय है पूरे समाज से संबंधित, पूरे देश से संबंधित, देश के हर वर्ग और हर व्यक्ति से संबंधित। उनमें सर्वप्रथम जो विषय है वो मैं उठाऊंगा कि हमारे देश की जो सबसे बड़ी दूरसंचार कंपनी है, दूरसंचार कंपनी, मैं फिर से दोहरा रहा हूं, जिसका नाम हम है, हम जानते हैं बीएसएनएल, भारत संचार निगम लिमिटेड। एक समय पे हमने देखा था कि भारत संचार निगम लिमिटेड का पूरे देश में वर्चस्व था और वो वर्चस्व केवल इतना नहीं था कि शहरों तक सीमित हो, वो वर्चस्व गांव तक सीमित था, शहर तक सीमित था, कश्मीर से कन्याकुमारी तक सीमित था। हर जगह उस बीएसएनएल के बगैर या उसके नेटवर्क के बगैर या उसकी संचार सेवाओं के बगैर ऐसा लगता था जैसे जीवन अधूरा है, जीवन में कहीं कोई कमी है। और हम लोगों ने, जो कि हमारे देश की बहुत बड़ी कंपनियों में से, नौरत्न कंपनियों में से एक कंपनी है, जिसको हम मानते हैं नौरत्न कंपनियों में से, क्योंकि हमारे देश की सबसे बड़ी दूरसंचार कंपनी थी। आज उस कंपनी की क्या हालत हो गई है, क्या स्थिति हो गई है, उसका एक सजीव उदाहरण मैं आप लोगों के सामने प्रस्तुत करना चाह रहा हूं। और वो उदाहरण ये है कि आज से करीब करीब 6-7 साल पहले, यानी फिर हम 2014 से पहले की और आज की परिस्थिति का आकलन कर रहे हैं।
तो 2014 से पहले स्थिति ये थी कि जब हम बीएसएनएल के उपभोक्ता केंद्र पर जाते थे तो वहाँ पर उपभोक्ताओं की, कंज्यूमर्स की एक लंबी फेहरिस्त, एक लंबी लाइन होती थी। बड़े बड़े हॉल होते थे बड़े बड़े क्यूज लगे होते थे, बहुत सारी विंडोज थी, खिड़कियाँ थीं, जिनसे लोगों के की आवश्यकताओं की पूर्ति की जाती थी। लेकिन मेरे खुद के देखते हुए ये मैं अपने स्वयं के अनुभव को आप लोगों के साथ में विचार कर रहा हूँ या उनको बांटने की कोशिश कर रहा हूँ। तो जब हम सात साल पहले जाते थे तो उसकी परिस्थिति मैंने आपको बताई, लेकिन आज सात साल पहले यानी तकरीबन छह साल मान लीजिए आप, छह साल पहले जब मैं अपने मोबाइल की सिम को चेंज कराने के लिए गया तो वहाँ पर मोबाइल की सिम मुझे जो नई दी गई उसके पीछे लिखा हुआ था फोर जी फोर जी। तो मैंने कौतूहलवश ये जानने की जिज्ञासा के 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 तौर पे मैंने जानने की कोशिश करी कि क्या बीएसएनएल ने फोर जी शुरू कर दिया। लेकिन मुझे ये बताया गया कि नहीं साहब, ये लिखा है लेकिन फोर जी चालू नहीं हुआ, अभी तो टू जी ही मिलेगा। और हमें ज्ञात हो कि हमारे बीएसएनएल के जो संचार माध्यम के लिए इस्तेमाल किए जाने वाले जो बड़े बड़े टावर्स हैं, जिन टावर्स की की मदद से हम पूरे संचार व्यवस्था को सुचारू रूप से चलाते हैं, उसका उसको किसी अन्यंत्र कंपनी को, किसी दूसरी कंपनी को दे दिया गया, किराए पे दे दिया गया और उस कंपनी को फोर जी का नेटवर्क चलाने की अनुमति दे दी गई। ये देखिए कितना हास्यास्पद है कि बीएसएनएल जो देश की सबसे बड़ी संचार कंपनी है, उसको आज तारीख तक यानी 31 दिसंबर की शाम तक 4G चलाने का, 4G का नेटवर्क संचार संचारित करने की आज्ञा इस देश की सरकार ने नहीं दी है। और उसी के टावर्स को इस्तेमाल करके अन्यंत्र कंपनी ने अपने 4G की व्यवस्था को पूरे देश में चाक चौबंद कर दिया है और उसकी वजह से उसके पास अनगिनत अनगिनत कंज्यूमर्स, उपभोक्ता इकट्ठा हो गए हैं। और यही व्यवस्था बीएसएनएल को न मिलने की वजह से बीएसएनएल की व्यवस्था ध्वस्त हो गई है, खत्म हो गई है।
ये कितने दुख की बात है कि देश में किसी संचार कंपनी को खड़ा करने के लिए, उसकी व्यवस्था को खड़ा करने के लिए सालों साल की मेहनत लगी, लेकिन और सालों साल की मेहनत को पांच सात साल के अंदर कैसे समाप्त किया जा सकता है, इसका ये जीता जागता उदाहरण है। तो हमको इस विषय के ऊपर बहुत जोर से, बहुत जोर शोर से अपनी बात को रखना आवश्यक है कि कम से कम हमारे देश की जो वो एक महत्वपूर्ण कंपनी थी, अगर उसके मैनेजमेंट में, उसके कार्य का कार्य प्रणाली में कहीं कोई त्रुटि थी, कोई खराबी थी, तो उसको ठीक किया जा सकता था। लेकिन उसको ध्वस्त कर दिया जाए और खत्म कर दिया जाए, बर्बाद कर दिया जाए, ये तो उचित कहीं से कहीं तक उचित नहीं है। अब हम आते हैं दूसरे विषय के ऊपर। दूसरा विषय है कि हमारे देश की सरकार ने ऑन रिकॉर्ड ये बात है, कही हुई है कि देश के रेलवे का निजीकरण नहीं होगा। देश की रेलवे को उनसे ज्यादा कोई नहीं जानता, लेकिन उसके बावजूद आज की तारीख में ये ऑन रिकॉर्ड कही हुई बात शायद आज से दो चार साल पहले की है, लेकिन आज दो चार साल बाद के बाद स्थिति रेलवे की क्या है ये हम सबके सामने जग विदित है, सबके सामने स्पष्ट है कि आज की तारीख में हम प्राइवेट प्राइवेटाइजेशन यानी निजीकरण की वजह से अपने जेब पर कितना अत्यधिक भार डाल रहे हैं, जो कि पहले नहीं होता था। अब उसके बाद में हम आते हैं एक और महत्वपूर्ण विषय के ऊपर। हालांकि अगले विषय पर जाने से पहले मैं संक्षेप में कुछ और बातें रेलवे के निजीकरण को लेकर के कहना चाहूंगा कि रेलवे का निजीकरण सिर्फ ट्रेनों से, रेलगाड़ियों से संबंधित नहीं है। रेलवे का निजीकरण रेलगाड़ियों से आगे कहीं जा चुका है, यानी रेलवे स्टेशंस जिनका इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करने में करोड़ों करोड़ों रुपए देश की जनता के टैक्स के दिए हुए करोड़ों रुपए खर्च किए गए और उसकी वजह से आज रेलवे का इतना बड़ा नेटवर्क, इतनी बड़ी संचार, इतनी बड़ी व्यवस्था जो खड़ी है वो रातों रात नहीं खड़ी हुई है। उसमें बहुत सारा श्रम लगा है, बहुत सारे व्यक्तियों का, जनता का बहुत सारा पैसा लगा है जो कि टैक्स के रूप में वो देती है। उसके अलावा न जाने कितने लोगों के विचार, कितने लोगों की प्लानिंग, कितने लोगों की योजनाएं कार्यान्वित होने के बाद में आज हम उस स्थिति पे पहुंच पाए हैं। तो उस स्थिति में पहुंचने के लिए हम लोगों को <coughs> कितना समय लगा है, कितने साल लगे हैं, कम से कम पचास, साठ साल, सत्तर साल, जो भी कह लीजिए आप। तो ये इसका भी जो ध्वस्तीकरण जो एक तरीके से चल रहा है या जो एक निजीकरण की तरफ जा रहा है, उससे <clears throat> किसका नुकसान होगा? आम आदमी का, मिडिल क्लास का, किसान वर्ग का, गरीबों का। अमीर लोगों के लिए तो कोई पहले भी फर्क नहीं था, आज भी नहीं है और आने वाले समय में भी नहीं होगा। लेकिन फर्क पड़ेगा किसके ऊपर? जो जनमानस है। क्योंकि अमीरों के लिए तो जहाज बने हुए हैं, बड़े-बड़े जहाज हैं, उनमें फर्स्ट क्लास हैं, बिजनेस क्लास हैं, उनमें वो लोग ट्रेवल करते हैं, बड़ी-बड़ी गाड़ियों में घूमते हैं, उनको कभी किसी छोटी-मोटी चीज़ों के बारे में जानकारी तक नहीं होती है। तो अल्टीमेटली या अंततोगत्वा जो कुछ भी भार पड़ेगा, जो कुछ भी तकलीफ होगी, वो मिडिल क्लास को ही होगी, गरीबों को होगी, जिनकी आवश्यकता की पूर्ति ये लौहपथगामिनी यानी रेलगाड़ी पूरी करती है। उनकी यात्रा की पूरी व्यवस्था जो है एक रेलगाड़ी के ऊपर या ट्रेन्स के ऊपर निर्भर है। और जब उनके जेब पर अतिरिक्त भार पड़ेगा तो कष्ट किसको होगा, ये हम सब जानते हैं, बहुत अच्छी तरीके से समझते हैं इस बात को। तो इस चीज का ये भी एक महत्वपूर्ण विषय था जिसका आज की तारीख में उल्लेख करना या उसके ऊपर चर्चा करना मेरे को आवश्यक लगा। अब हम आते हैं अपने एयरपोर्ट्स को लेकर के। एयरपोर्ट्स का भी निजीकरण शुरू हो चुका है और ये विदित है पूरे देश को कि एक अन्यंत्र कंपनी को कम से कम पांच से छह एयरपोर्ट जो बने बनाए एयरपोर्ट थे, वो एयरपोर्ट पचास साल के लिए लीज पे दे दिए गए। ये अपने आप में एक बड़ी हास्यास्पद और बड़ी विचित्र घटना है इस देश के लिए कि ऐसा क्या हो रहा है और क्यों हो रहा है, इसे समझना बहुत जरूरी है। और उस विषय पर चर्चा इसलिए करना जरूरी है कि अगर हमको किसी भी व्यक्ति को पचास साल के लिए एयरपोर्ट जैसी व्यवस्था, जहां से लाखों लोगों का आवागमन होता है, यात्राएं होती हैं, उस जगह को हम करोड़ों और अरबों रुपए लगा करके तैयार करते हैं, तब जाकर के वो पूरी व्यवस्था एक यात्रा की या आवागमन की व्यवस्था तैयार होती है एयरपोर्ट की। तो उस पाँच से छह एयरपोर्ट जो बने बनाए रेडी थे, रनिंग थे और देश की जो जो व्यवस्थाएँ थी, सरकारी व्यवस्थाएँ थी, वो उसका संचालन बहुत अच्छी तरीके से और पूरी ज़िम्मेदारी के साथ कर रही थी। तो उन उन एयरपोर्ट्स को अन्यंत्र कंपनी को 50 साल के लिए देने का कोई औचित्य नहीं था। अगर चाहती सरकार तो वो ये कर सकती थी कि ग्रीन फ़ील्ड यानी खाली जगह पे आप उस कंपनी को ठेका देते नया एयरपोर्ट बनाने का। और नया एयरपोर्ट बनने के बाद में फिर आप उसको 50 साल 25 साल 30 साल, जो भी आपकी टर्म्स एंड कंडीशंस थी या नियम शर्तें थी, उनके अनुरूप उनको वो लीज पर दे सकते थे चलाने के लिए। लेकिन ऐसा नहीं किया गया। किया इससे उल्टा गया। उल्टा यह किया गया कि जो चलते हुए एयरपोर्ट थे, जिसको देश की व्यवस्था ने पहले से ढंग से संभाल रखा था, उसको देश की व्यवस्था से छीन करके एक प्राइवेट व्यक्ति को, निजी व्यक्ति को निजीकरण के तौर पे दे दिया गया। तो ये भी एक बड़ी अजीबोगरीब घटना हुई और ये मन को दुख देने वाली घटना है, क्योंकि हमने अपने जीवन में बहुत सारा समय गुजारा है और अपनी आँखों के सामने बहुत सारी चीज़ें बनते और बिगड़ते देखी हैं। लेकिन ये सारी चीज़ें जैसे बीएसएनएल का मैंने ज़िक्र किया, रेलवे का मैंने ज़िक्र किया और अब मैं एयरपोर्ट्स का ज़िक्र कर रहा हूँ तो इन बातों को लेकर के मुझे लगता है कि बहुत दुख की बात है और ये सोचने और विचार करने वाली बात है कि भाई ये सारे इस तरीके के निर्णय क्यों लिए जा रहे हैं और एक तरफा लिए जा रहे हैं। और उस पर स्पष्टीकरण भी दिया जा रहा है कि साहब ये जो किया जा रहा है ये अच्छे के लिए किया जा रहा है, इससे देश की तरक्की होगी। तो ये ये एक, ये ये कोई उचित घटना नहीं है, ये ये कोई सामान्य घटना नहीं है, ये सामान्य से कुछ अलग घटना है। और आज करीब तीस, बत्तीस से पैंतीस दिन हो गए हैं, जो अगला विषय मैं लेने जा रहा हूँ, वो अगला विषय है किसानों का आंदोलन। आज बत्तीसवां पैंतीसवां दिन है और कड़ाके की ठंड में देश के किसान धरने पे हैं, प्रदर्शन पे हैं, अपनी बातों को रख रहे हैं। शांतिपूर्ण तरीके से पूरे विश्व के लिए एक ये उदाहरण हो गया है कि देश के किसान किस शांति का परिचय देते हुए अपने इस आंदोलन को संचालित कर रहे हैं। लाखों लोग दिल्ली के चारों तरफ बॉर्डर्स पे अपने परिवारों के साथ किस तरीके से अपना जीवन व्यतीत कर रहे हैं, केवल अपनी उन छोटी सी दो मांगों के लिए, जिसमें से तीन किसान कानून बिल हैं उनके संबंधित और एमएसपी को कानूनी जामा पहनाने के लिए, ताकि उनका, उनके परिवार का, उनके बच्चों का और उनकी जमीन का, जिससे कि वो जुड़े हुए हैं, उनका भविष्य सुरक्षित रह पाए। लेकिन ऐसा कुछ महसूस हो रहा है कि इस कोरोना काल में या इस महामारी के समय में, इस तकलीफ के समय में, परेशानी के समय में भी देश की जो सरकार है उसको बिल्कुल किसी प्रकार की कोई चिंता नहीं है, कोई परेशानी नहीं है, कोई तकलीफ नहीं है, कोई मन में दुख नहीं है। देश के 70 करोड़ से ज्यादा, 80 करोड़ से ज्यादा किसानों के प्रति उनके दिल में कोई संवेदना नहीं है। देश के मध्यम वर्गीय मिडिल क्लास जो पूरे देश में कन्याकुमारी से, कश्मीर से कन्याकुमारी तक फैले हुए हैं, उनके प्रति कोई संवेदना नहीं है, कोई तकलीफ नहीं, कोई परेशानी नहीं है। तो मेरी एक निवेदन है, प्रार्थना है इस देश की सरकार से कि कृपा करके इन सारे विषयों पर जो मैंने अभी चर्चा में लिए हैं, इनके ऊपर थोड़ा सा गौर किया जाए, विचार किया जाए और कुछ बीच का ऐसा रास्ता निकालने की और आपस में सामंजस्य बैठाने की ऐसी कोशिश की जाए जिससे कि आने वाला नूतन वर्ष, आने वाला नया साल हम सब लोगों के लिए खुशियां लेके आए, अपेक्षाओं को, आकांक्षाओं को पूरा करे और हम सब लोग इस देश की तरक्की के लिए, इस देश की खुशहाली के लिए अपना अपना पूर्ण योगदान दे सकें। तो ऐसी मानसिक शांति देने का कार्य अगर कोई कर सकता है पूरे देश को, तो हमारे देश की सरकार कर सकती है और कोई नहीं कर सकता। क्योंकि देश में सरकार ही एक ऐसी जगह है जो पॉलिसी मेकर होती है, पॉलिसी बनाती है और पॉलिसीज बना करके उनका संचालन करती है और उसकी वजह से पूरे देश में एक आपसी भाईचारे का, सौहार्द का वातावरण बनता है और उस वातावरण के बनने से के बनने से एक आपसी भाईचारे का माहौल तैयार होता है। और हमारा देश तो वैसे भी मशहूर है गंगा जमुनी तहजीब के लिए। गंगा जमुनी तहजीब मतलब सब धर्म के लोग एक साथ मिलके कैसे खुशहाल जीवन जी सकते हैं, इसका जीता जागता उदाहरण है हमारा देश। तो मेरा आज के दिन में समस्त देशवासियों से, अपनी देश की सरकारों से सबसे निवेदन है कि सब लोग संयम का परिचय दें, सब लोग एक दूसरे को समझने का परिचय दें और आने वाला वर्ष मेरे चैनल यानी The dawn express की तरफ से आप सभी लोगों को आने वाले नव वर्ष की, नूतन वर्ष की बहुत बहुत ढेर सारी शुभकामनाएं, बधाइयां और हार्दिक आभार आप सब लोगों का कि आपने मेरे चैनल पे मेरे विचारों को बहुत मन से सुना, बहुत अच्छी तरह से सुना और बहुत अच्छे लाइक्स दिए, कमेंट्स दिए और आगे भी इसी अपेक्षा के साथ आप सब लोगों से मैं फिर एक बार नव वर्ष की बहुत बहुत बधाइयां देना चाहता हूं, पूरे देश को देना चाहता हूं, देश के हर व्यक्ति को देना चाहता हूं और देश की सरकारों को भी देना चाहता हूं, ताकि देश की सरकारें और देश के लोग, सब लोग आपस में मिलके, एक साथ मिलके और इस देश की तरक्की के लिए हम लोग जो अपना अपना योगदान दे सकते हैं वो योगदान दें और देश की तरक्की और खुशहाली में अपनी भागीदारी बढ़ाएं। इसी सब के साथ एक बार फिर आप सभी लोगों को नूतन वर्ष की 2021 की बहुत बहुत बधाइयां, बहुत बहुत धन्यवाद और बहुत बहुत आभार आप सब लोगों का। धन्यवाद।